हेलो स्टुडेंट्स, आज हम जिख लेंगे फुरूट्स ने, तो स्टाट करते हैं, बच्चों आप सबको भी फुरूट्स के लिए मेरे साथ बोलना है, एपल, बनाना, मैंगो, ग्रैप्स, ग्वावा, पोग्रेनेट, पाइनेपल, चिक्कू, स्वीटलाइन, ओरेंज, स्ट्रॉबरी, कस्टनेपल, पपया, प्लॉम, पीट, बोटरमेलर, चेरी, जामून, स्टार्फ्रूट, कीवी, तो बच्चों फिट्स से हम एक बाई साथ रोट रिपीट करते हैं। एप्पल, बनाना, मैंगो, ग्रेप्स, ग्वावा, पोग्रेनेट, पाइनेपल, चिक्कू, स्वीटलाइन, ओरेंज, स्ट्रॉम्बेरी, कस्टड एकपल, पपईया, प्लॉम, पीट, बोटरमेलर, चेरी, जामून, स्टार्फ्रूट, कीवी। बच्चो, क्या सिखा हमने, फ्रूट्स नेम, अब हम फ्रूट्स नेम भूप में देखेंगे। बच्चो, इस भूप में आपको पेश दंबर टेन ओपन करना हैं, वहाँ पर आपको दिये गए है फ्रूट्स नेम, तो स्टार्ट करते हैं। मैंगो, कौन सा है ये बच्चो, मैंगो, आप सबको भी फ्रूट्स करने मेरे साथ बोलने हैं। स्ट्रॉबेरी, बनाना, ग्रेप्स, जामून, एपल, वाटरमेलन, चीकू, पाइनेपल, स्वीट लाइम, पोमग्रेनेट, ओरेंज, पपईया, कस्टड एपल, फीग, जैक फ्रूट, चेरीज, ग्वावा। तो बच्चो ये सारे किसके नेम थे फ्रूट्स नेम। अब नीचे हमको कूछ क्वेश्चन अर्सर दिये गए हैं। अब हम वो देखते हैं। First है, Why should we eat fruits? बच्चो हम लोग fruits क्यों खाते हैं? तो देखते हैं, We should eat fruits because they are very good for our health. बच्चो हमारी health के लिए fruit बहुत अच्छे होते हैं, इसलिए हम लोग fruit क्हाते हैं. Next Question, Which fruit is the king of fruit? बच्चो, fruit में king of fruit क्या है? Mango कौन सा है बच्चो? Mango Next question What we make from fruits? बच्चो, हम fruits में से क्या बना सकते है? We can make jam, jellies, pickles, juice and milkshake from fruits. बच्चो, हम fruits में से बहुत चार चीज़े बना सकते हैं. Jam बना सकते है, jellies, juice और milkshake भी हम लोग fruits से बना सकते हैं. तो बच्चो, आज हमने किस के नेम सीखे? Fruits के ने. तो फिर से हम एक बार repeat करते हैं. आप सब को भी मेरे साथ बोलना है. Mango Strawberry Banana Grabs Jam Moon Apple Watermelon Chiku Pineapple Sweet lime Pomegranate Orange Papaya Custard Apple Fig Jackfruit Cherries Guava तो बच्चो, इसी तर आपको ये fruits के नेम बोलते नेने हैं. और रिविजन करते रहना है. तब हम नेक्स वीडियो में मिलेंगे. तब हम नेक्स वीडियो में मिलेंगे.